हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे C.B.S.E. बोर्ड परीक्षा 2021 में नए पैटर्न के हिसाब से जो क्वेश्चन पेपर आएगा 2021 का, तो उसमें जो भाग ब है उसके स्रोत आधारित एक अंक वाले प्रश्न आते हैं, जो कि तीन प्रश्न होते हैं तीन तीन अंकों के। तो इस तरह से कुल नौ अंक जो हैं इन तीन प्रश्नों में आते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, एटीन और नाइनटीन की फॉर्म में आते हैं। तो इनको जो है हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं। तो ये एक श्रृंखला मैंने शुरू कर रखी है सैम्पल पेपर सीरीज़ की, जिसका ये बीसवां एपिसोड है। तो अगर आपने पहले वाले उन्नीस नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पर देख सकते हैं या फिर प्लेलिस्ट में भी इसको सर्च कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, जो इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो गद्यांश इस प्रकार है कि जब देवनाम पिए पियदस्सी ने अपने शासन के आठ वर्ष पूरे किए तो उन्होंने कलिंग, जो कि आधुनिक तटवर्ती उड़ीसा है, पर विजय प्राप्त की। तो डेढ़ लाख पुरुषों को निष्कासित किया गया, एक लाख मारे गए और इससे भी ज़्यादा की मृत्यु हुई। कलिंग पर शासन स्थापित करने के बाद देवनाम पिय धम्म के गहन अध्ययन, धम्म के स्नेह और धम्म के उपदेश में डूब गए। यही देवनाम पिय के लिए कलिंग की विजय का पश्चाताप है। देवनाम पिय के लिए यह बहुत वेदनादायी और निंदनीय है कि जब कोई किसी राज्य पर विजय प्राप्त करता है तो पराजित राज्य का हनन होता है और वहाँ लोग मारे जाते हैं, निष्कासित किए जाते हैं। तो यहाँ सबसे पहले हम इसको अच्छे से समझ लेते हैं प्रश्नों पे जाने से पहले। तो यहाँ देवनाम पिए पियदस्सी का वर्णन किया गया है, जो कि मौर्य वंश के महान चक्रवर्ती सम्राट अशोक से आ, की उपाधियाँ हैं। ये सम्राट अशोक की उपाधियाँ हैं देवनाम पिए पियदस्सी। तो जब ये सिंहासन पर बैठे उसके आठ वर्ष पूरे होने के बाद उन्होंने कलिंग, जो कि आज का उड़ीसा है, उसके जो उनके नियंत्रण क्षेत्र में नहीं था, उसके ऊपर आक्रमण किया और इस युद्ध में भारी नरसंहार हुआ। और निष्कासित का मतलब होता है राज्य से निकाल दिए गए। और इसी तरह से वहाँ पे कलिंग पर उसका शासन स्थापित हो गया अशोक का। लेकिन उनका इत मारकाट को देखकर जो हृदय था वो परिवर्तित हो गया और वो बौद्ध धर्म के अनुयायी बन गए और धम्म के प्रचार प्रसार में ही उन्होंने अपने जीवन जो है, शेष जीवन है वो उसमें लगा दिया और मानवता के कल्याण में लग गए। तो ये कलिंग विजय का उनका एक पश्चाताप था।
तो देवनाम पिए के लिए ये बहुत वेदनादायी बात थी। वेदनादायी का मतलब था दुख देने वाली थी और निंदनीय यानी कि जिसकी बुराई की जाए कि जब कोई राज्य किसी दूसरे राज्य पर विजय प्राप्त कर लेता है तो जो पराजित राज्य है यानी कि हारा हुआ राज्य है उसको हनन होता है, यानी कि उसका नुकसान होता है, लोग मारे जाते हैं या फिर निष्कासित कर दिए जाते हैं, यानी कि राज्य से निकाल दिए जाते हैं। तो आइए अब इसके प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न है, देवना पिए पियदस्सी निम्नलिखित में से किस शासक की उपाधि थी? तो which of the following rulers of Kalinga Devanampiya Piyadassi. तो यहाँ जो ऑप्शन दे रखे हैं ए बी सी डी वो इस प्रकार हैं। ए है चंद्रगुप्त मौर्य, बी है स्कंदगुप्त, सी है अशोक और डी है कनिष्क। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा शासक था जिसे देवनाम पिए पियदस्सी के नाम से जाना जाता था। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। इसके साथ ही समय समाप्त हुआ। इसका जो सही उत्तर है वो है सी, अशोक। तो जो अशोक मौर्य थे वो देवनाप्रिय पियदस्सी के नाम से जाने जाते थे। क्वेश्चन नंबर दो है, पियदस्सी ने शासनकाल के कितने वर्ष पूरे होने के बाद कलिंग पर आक्रमण किया? यानी कि after how many years of the reign Piyadassi invaded Kalinga. Option A है सात वर्ष यानी कि सेवन ईयर्स, बी है आठ वर्ष यानी कि एट ईयर्स, सी है नौ वर्ष यानी कि नाइन ईयर्स और डी है दस वर्ष यानी कि टेन ईयर्स। तो आपको बताना है कि अपने शासन के कितने साल पूरे होने के बाद जो पियदस्सी अशोक थे उन्होंने कलिंग के ऊपर आक्रमण किया। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी, आठ वर्ष, यानी कि अपने सत्तासीन होने पर यानी कि सिंहासन पे बैठने के आठ वर्ष के बाद उन्होंने कलिंग पे आक्रमण किया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, देवना पिए के लिए कलिंग का युद्ध विजय किस प्रकार प्रमाणित हुई? निम्नलिखित में से कौन सा विचार सही है? यानी कि how was the war victory of Kalinga proved for Devanampiya, which of the following views is correct. तो आपको ये बताना है कि जो कलिंग विजय है वो किस, उसका परिणाम क्या रहा देवनाम पिय के लिए, तो उनको वो किस तरह का विचार उनके मन में हुए युद्ध विजय के बाद। तो ऑप्शन ए है खुशी यानी कि हैप्पी, बी है पश्चाताप यानी कि रेपिटेंस, सी है जश्न यानी कि सेलिब्रेशन, और डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं यानी कि नन ऑफ द अबव। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है, कौन सा विचार उनके मन में आए, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी, पश्चाताप यानी कि रेपिटेंस। तो कलिंग की लड़ाई जो दो सौ इकसठ से दो सौ बासठ ईस्वी पूर्व में हुई थी, इस युद्ध के बाद जो भयानक नरसंहार हुआ उसके बाद अशोक को यानी कि पियदसी जो थे, देवनाम प्रिय पियदसी, उनको बहुत ही पश्चाताप हुआ था। क्वेश्चन नंबर चार है, देवनाम पिय के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन ठीक है, यानी कि which of the following statement is correct for Devanampiya. यहाँ पे जो बात हो रही है वो ये है कि जब कोई राजा अन्य राज्य पर विजय प्राप्त करता है तो क्या फीलिंग होती है उसके लिए। तो when a king conquers another kingdom, तो ऑप्शन ए है निंदनीय है वो, स्कैंडुलस, हैप्पी, बी है शोभनीय है यानी कि एडमायरेबल, सी है खुशी का दिन है यानी कि हैप्पी डे है, और डी है गम का दिन है यानी कि डे ऑफ सैडनेस है। तो आपको बताना है बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए, निंदनीय, यानी कि देवनाम प्रिय के अनुसार जब कोई राजा किसी राज्य पर विजय प्राप्त करता है तो ये व्यवहार जो है वो निंदनीय है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्न चित्र को देखकर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, यानी कि see the following picture and answer the question given below. तो यहाँ पर ये एक चित्र दिखाया गया है, एक स्तंभ दिखाया गया है, तो इस स्तंभ के को आपको ध्यान से देखना है और इसके आगे आने वाले जो प्रश्न हैं अगली स्लाइडों में उनके आपको आंसर देने हैं। आप इस चित्र को ध्यान से देख लीजिए और वैसे अगले जहाँ जहाँ क्वेश्चन है वहाँ वहाँ मैंने इस स्तंभ की तस्वीर दोबारा भी लगा रखी है। तो ये एक चित्र आधारित प्रश्न है जिस पे चार प्रश्न पूछे जाएंगे, तो उनमें से तीन का आपको जवाब देना है। तो क्वेश्चन नंबर एक है, उपर्युक्त चित्र किस स्थल का है, यानी कि which place in the above picture. तो ऑप्शन ये है विरूपाक्ष मंदिर का एक स्तंभ यानी कि पिलर ऑफ विरूपाक्ष टेम्पल, बी है विट्ठल मंदिर का एक स्तंभ यानी कि एक pillar of Vitthal temple. C है कोणार्क मंदिर का एक स्तंभ यानी कि पिलर ऑफ कोणार्क टेम्पल। और डी है सांची के स्तूप का स्तंभ यानी कि पिलर ऑफ सांची स्तूपा। तो आपको बताना है कि ये जो स्तंभ है ये इनमें से किस मंदिर या स्तूप से लिया गया है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए, यानी कि विरूपाक्ष मंदिर का एक स्तंभ। तो ये स्तंभ जो है ये विरूपाक्ष मंदिर में से लिया गया है और जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं ये विरूपाक्ष मंदिर है और इस विरूपाक्ष मंदिर में जो यहाँ पर ये स्तंभ वगैरह बने हुए हैं उन स्तंभों में से एक स्तंभ से ये लिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि इस चित्र में निम्नलिखित में से किन जानवरों को दर्शाया गया है, यानी कि इस चित्र में किन किन जानवरों को दिखाया गया है उस चित्र को आप ध्यान से देख लीजिए और फिर उसके बाद उन जानवरों की पहचान करके आपको बताना है। ऑप्शन ए है अश्व यानी कि घोड़ा और हाथी यानी कि हॉर्स एंड एलिफेंट। बी है हाथी और बकरी यानी कि एलिफेंट एंड गोट। सी है भेड़ और बकरी यानी कि शीप एंड गोट। और डी है उपर्युक्त सभी यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा इसका सही उत्तर है। तो आपने अभी तक उनको पहचान लिया होगा, तो उसका सही जवाब देने के लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए, यानी कि अश्व और हाथी, हॉर्स एंड एलिफेंट। तो यहाँ चित्र में आप देख रहे हैं कि ये जो दिखा रखा है ये एक हॉर्स यानी कि घोड़ा है। तो ये एक घोड़े का इधर आकृति बनाई गई है और यहाँ ये नीचे देखिए ये एक हाथी की सूंड और उसके मुखाकृति यहाँ पे बनाई गई है। तो ये जो है इस तरह से आप देख रहे हैं कि अश्व और हाथी यानी कि हॉर्स एंड एलिफेंट इस पिक्चर में दिखाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, चित्र में अश्व और हाथी को क्यों दिखाया गया है, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस संदर्भ में उपयुक्त है, यानी कि इसमें स्तंभ में अश्व और हाथी को दिखाने की वजह क्या रही है। तो उसके लिए कुछ कथन यहाँ पे दिए गए हैं। तो ऑप्शन ए में दिया गया है कि उस काल में युद्ध कला प्रभावशाली अश्व सेना पर आधारित थी, यानी कि युद्ध में जो घोड़ों के ज़्यादा उपयोग किया जाता था, तो घोड़ों का उपयोग अधिक होने की वजह से घोड़े को यहाँ पे बनाया गया है। दूसरा ये है कि मध्य एशिया और अरब से जो है घोड़ों का आयात होता था, ये बताने के लिए जो है यहाँ पे स्तंभ में अश्व को लगाया गया है। और सी है राजा भी घोड़ों और हाथियों के लिए प्रोत्साहन देते थे, यानी कि राजा जो चाहते थे कि घोड़े और हाथियों के ज़्यादा से ज़्यादा आकृतियाँ बनाई जाएं उनको प्रोत्साहित करने के लिए। और डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं, यानी कि ये सब कारण इसमें नहीं है और ही कोई कारण है, ऐसा जो है डी ऑप्शन बता रहा है। तो इसमें से सही उत्तर क्या है उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए बी एंड सी, यानी कि ए बी और सी तीनों ही सही हैं। तो क्योंकि यहाँ पर अगर लिखा होता डी ऑप्शन में कि ऑल ऑफ अबव यानी कि उपयुक्त सभी, तो फिर ये तीन उत्तर नहीं देने थे, लेकिन क्योंकि यहाँ डी ऑप्शन जो है वो उपयुक्त में से कोई नहीं है, तो इसीलिए जो है हमारे को इसके तीनों ऑप्शन ए बी सी यहाँ पर लिखने पड़ेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, चित्र की अन्य आकृतियां निम्नलिखित में से कौन सी हैं? यानी कि इस चित्र में हाथी और घोड़े के अलावा और भी आकृतियां दिखाई गई हैं, वो किन की हैं? तो ऑप्शन ए है देवी देवताओं की, यानी कि figures of god and goddess. B है मानव आकृतियां यानी कि ह्यूमन फिगर्स, और सी है पशुओं की यानी कि एनिमल्स, और डी है उपयुक्त में से कोई नहीं यानी कि नन ऑफ द अबव. तो आपको बताना है कि इस स्तंभ चित्र में जो अन्य आकृतियां इस घोड़े और हाथी के अलावा जो दिखाई गई हैं वो किन की हैं, देवी देवताओं की हैं, मानव आकृतियां हैं या पशुओं की ही आकृतियां हैं। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो आपका समय समाप्त हुआ। अब इसका सही उत्तर बता देते हैं। इसका जवाब है बी, मानव आकृतियाँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये सब जो है यहाँ पर मानव आकृतियाँ जो है यहाँ पे बनाई गई हैं इस वाले पार्ट के अंदर। तो ये बची हुई आकृतियाँ, ये अश्व और हाथी के अलावा वो मानव आकृतियाँ हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है जो एक गद्यांश है। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं, यानी कि read the following passage and answer the questions given below.
तो गद्यांश जो है वो इस प्रकार है कि सुदर्शन झील एक कृत्रिम जलाशय था। हमें उसका ज्ञान लगभग दूसरी शताब्दी ईस्वी के संस्कृत के एक पाषाण पाषाण माने पत्थर के अभिलेख से होता है। इस अभिलेख को शक शासक रुद्र दमन की उपलब्धियों का उल्लेख करने के लिए बनाया गया था। यानी कि शक वंश के जो शासक थे रुद्र दमन, उनकी उपलब्धियों के, यानी कि उन्होंने क्या क्या अचीवमेंट्स किए उनके बारे में बताने के लिए इसको बनाया गया था। तो इस अभिलेख में कहा गया है कि जल द्वारों और तटबंधों वाली इस झील का निर्माण मौर्य काल में एक स्थानीय राज्यपाल द्वारा किया गया था। यानी कि जल द्वार या जो है यहाँ पे पानी के आने के जो रास्ते थे जिनसे वो पानी उनमें आता था, और तटबंध यानी कि जो उसके आगे बाँध बनाए गए थे झील का पानी को रोकने के लिए, उन तटबंधों का निर्माण जो है एक स्थानीय जो राज्यपाल थे मौर्य वंश के, उन्होंने करवाया था। लेकिन एक भीषण तूफान के कारण इसके तटबंध जो थे वो टूट गए और सारा पानी बह गया। बताया जाता है कि तत्कालीन शासक रुद्र दमन ने इस झील की मरम्मत अपने खर्चे पर करवाई थी और इसके लिए अपनी प्रजा से कर भी नहीं लिया था। यानी कि जो उस समय जो शासक रुद्र दमन थे, जिन्होंने ये शिलालेख लगवाया था या जिनकी उपलब्धियों को बताने के लिए शिलालेख लगाया गया था, तो उस समय के शासक रुद्र दमन ने इस झील की मरम्मत करवाई थी, क्योंकि ये तो एक भयानक तूफान से टूट गई थी, तो उसकी मरम्मत का कार्य कराया था, वो भी अपने स्वयं के खर्चे से कराया था और इसके लिए अपनी प्रजा से कर भी नहीं लिया था। तो यहाँ मैं एक बात और स्पष्ट कर दूँ कि जो शक शासक थे वो मूल भारतीय नहीं थे, बल्कि विदेशी आक्रांता थे जो कि यहीं पर आकर बस गए थे। तो एक तरह से जो है ये भारतीय ना होने के बावजूद भी इन्होंने भारतीय परंपराओं का सम्मान करते हुए रुद्र दमन ने जो सुदर्शन झील जो काफ़ी धार्मिक महत्व रखती थी उसकी मरम्मत कराई और, और इसके बदले में उन्होंने प्रजा से कोई कर यानी कि टैक्स भी नहीं लिया था। तो इस ही पाषाण खंड पर एक और, यानी कि पाषाण खंड का मतलब पत्थर के टुकड़े पर एक और अभिलेख जो है लगभग पाँचवीं सदी में जो लिखा गया, उसमें कहा गया है कि गुप्त वंश के एक शासक ने एक बार फिर इस झील की मरम्मत करवाई थी। यानी कि बाद में जो, क्योंकि मौर्य के टाइम में बनाई गई, शक शासक रुद्र दमन ने इसकी मरम्मत करवाई थी और फिर बाद में गुप्त वंश के दौरान जो भारत का स्वर्ण काल कहलाता है तो उसके एक शासक ने भी इस झील की दोबारा से मरम्मत कराई थी। तो आइए अब इसको समझ लेने के बाद अब इनके प्रश्नों के उत्तर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, मौर्य साम्राज्य में सिंचाई व्यवस्था के बारे में उल्लेख कीजिए, यानी कि mention about the irrigation system in the Mauryan empire. तो इसका आप बताइए कि मौर्य साम्राज्य में जो खेतों में सिंचाई की जाती थी वो वो किस प्रकार से की जाती थी, यानी कि इरिगेशन सिस्टम किस प्रकार का था, यानी कि सिंचाई के लिए किन किन चीज़ों का उपयोग किया जाता था सामान्य तौर पर। तो उसके बारे में आप सोचिए, आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है मौर्य साम्राज्य में सिंचाई व्यवस्था निम्नलिखित प्रकार से होती थी। पहला है कुओं के द्वारा, यानी कि बाय वेल्स, और बी है तालाबों के द्वारा, और गै जो सी है, गै है, वो है कहीं कहीं पर नहरों के माध्यम से भी सिंचाई होती थी, जैसे गंगा घाटी के क्षेत्रों में जहाँ नदियाँ से पानी प्रचुर मात्रा में मिल सकता था तो वहाँ पर सिंचाई के लिए नहरें भी बनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर दो है, दूसरी शताब्दी ईस्वी में रुद्र दमन की उपलब्धियों के बारे में व्याख्या कीजिए, यानी कि explain the achievements of Rudra Daman in the second century AD. तो आपको बताना है कि दूसरी शताब्दी में जो रुद्र दमन नाम के जो शक शासक थे उनकी क्या उपलब्धियां थी, वो आपको बतानी है। उसके बारे में सोचिए, आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो समय समाप्त हुआ। अब इसका उत्तर जो है हम देने जा रहे हैं। उत्तर इस प्रकार है कि जब एक भीषण तूफान में झील के जो तटबंध थे वो टूट गए, यानी कि एक भयानक तूफान आया और इसके चारों तरफ जो तटबंध बने हुए थे जो पानी को रोकने के लिए बंधा बना हुआ था वो सारा टूट गया और सारा पानी जो है वो बह गया। तो रुद्र दमन ने इसकी मरम्मत अपने खर्चे से कराई और इसके लिए प्रजा से कर भी नहीं लिया था। तो ये रुद्र दमन की उपलब्धि थी, सुदर्शन झील की मरम्मत अपने स्वयं के खर्चे से करवाने की। क्वेश्चन नंबर तीन है, इस अनुच्छेद के आधार पर रुद्र दमन के द्वारा दर्शाए गए मूल्यों का उल्लेख कीजिए, यानी on the basis of this article mention the values indicated by Rudradaman. तो आपको बताना है कि उनके क्या मूल्य थे, तो उसके बारे में सोचिए, उनकी वैल्यूज़ क्या थी, उनके अंदर क्या अच्छाइयाँ थी, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब।
इस अनुच्छेद के आधार पर यह कहना उचित है कि रुद्रदमन एक प्रजा हितैषी शासक था जो प्रजा के हित के लिए सदा तत्पर रहता था। तो ये हम इसीलिए कह पा रहे हैं कि उन्होंने सुदर्शन झील जो कि एक झील बहुत से कार्यों में प्रयोग होती है, सिंचाई व्यवस्था के लिए भी काम में आती है। इसके अलावा सुदर्शन झील जो है वो धार्मिक महत्व भी रखती थी स्थानीय लोगों के लिए। तो उसने उसकी मरम्मत कराने के लिए अपने स्वयं के खर्चे से जो है उसकी मरम्मत की और उसके लिए प्रजा पे कोई कर भी नहीं थोपा। तो इससे पता लगता है कि जो रुद्रदमन थे वो प्रजा हितैषी शासक थे, प्रजा के भलाई के लिए काम करने के लिए सदा तैयार रहते थे। इसके साथ ही ये वीडियो समाप्त हुआ। आपने जो कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अपना स्कोर कैलकुलेट करके बताइए कमेंट बॉक्स में कि नौ में से आपको कितने अंक मिले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएँ और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल gurudevclasses को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर नोटिफिकेशन पाने हैं तो बेल बटन को भी ज़रूर दबा दें। साथ ही एक निवेदन और है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों, साथियों, रिश्तेदारों के साथ शेयर करें ताकि और लोग भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।